हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है alok bajpai। आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifi study पर। तो सबसे पहले आप लोग कैसे हैं भैया, और तैयारी आप लोगों की कैसी चल रही है? एक बार तेज़ी से सभी विद्यार्थी सेशन को शेयर जरूर कर दीजिएगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को बच्चे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बेहतरीन तरीके से हम लोग यहाँ पर ग्यारह बजे डेली जुड़ते हैं, बस फ्राइडे का दिन थोड़ा सा अलग रहता है, फ्राइडे को हम लोग तीन बजे जुड़ते हैं। तो आप सभी विद्यार्थी जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। स्वास्थ्य कई दिनों से अस्वस्थ मैं रहा हूँ भाई, और आज भी बहुत ज़्यादा गले में समस्या है, तो बहुत तेज़ी से नहीं बोलूँगा, लेकिन आप लोग क्लास एक सुबह मॉर्निंग की नहीं ले पाया था इसलिए तो इसीलिए जितने लोग भी जुड़े हुए हैं भाई फटाफट से शेयर कर देंगे सेशन को। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं सभी लोग एक बार सेशन को फटाफट से शेयर कर दीजिएगा भैया, ठीक है। और मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर सभी लोग फॉलो करेंगे। मेरा नाम है alok kumar bajpai, आप लोग फॉलो करेंगे तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। और देखिए, किसी भी कोर्स का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आपको A B sir ten code लगाना है। किसी भी कोर्स के सब्सक्रिप्शन के लिए A B sir ten code का प्रयोग करना है, जिसके माध्यम से आप सभी विद्यार्थियों को बच्चे डिस्काउंट निश्चित रूप से मिलेगा। हर एक विद्यार्थी को याद रखना है, ठीक है भाई। दूसरी चीज़, आइकॉनिक भैया लेना है तो यहाँ पर भी आप लोग A B sir ten capital letter में लिख करके अप्लाई करना है आइकॉनिक लेने के लिए भी। और ask a doubt by Unacademy पर आप किसी भी प्रश्न का डाउट पूछ सकते हैं, केवल इमेज फॉर्म में क्वेश्चन भेजिए, इंस्टेंट आंसर मिलेगा। टेस्ट सीरीज आप लोग यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। और जब आप लर्नर ऐप पर क्लास करते हैं अनअकैडमी लर्नर ऐप पर, तो अपना कोई प्रश्न पूछना हो तो आप लोग सीधे यहाँ पर एजुकेटर से बातचीत करके रेज हैंड से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेने का सही तरीका क्या है, अपना मनचाहा ड्यूरेशन सेलेक्ट कीजिए, नीचे रेफरल कोड बॉक्स है, उस रेफरल कोड बॉक्स में कोड लिखिए कैपिटल लेटर में ए बी सर टेन, ये कोड लिख करके अप्लाई पर क्लिक कर दो, प्रोसीड टू पे कर दीजिए, हो गया भैया सब्सक्रिप्शन। और नौ तारीख यानी कि कल के दिन आपका एक कॉम्बैट है करंट अफेयर्स और जीए का, तो इसमें इनरोलमेंट कर लीजिएगा, फ्री में इनरोलमेंट है, हर एक विद्यार्थी भैया करेगा, ठीक है, हर एक विद्यार्थी करेगा। A B sir ten code लगा करके इनरोलमेंट करेगा। कल बारह बजे एक टेस्ट जरूर दीजिएगा, शानदार जानदार प्राइज भी जीत सकते हो, ठीक है बच्चे। और मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जरूर सारे लोग जुड़ जाइएगा, जितने लोग भी जुड़ते हो यार, ठीक है। चलिए, पहला सवाल है, थ्रोम्बोसाइट का निर्माण किसके द्वारा होता है? थ्रोम्बोसाइट का बच्चे निर्माण जो है वो किसके द्वारा होता है? आंसर कीजिएगा, क्या आंसर होगा? मनोज यादव, सत्यम यादव, मिठ्ठा, बिल्कुल राजा, अमन, सारे लोग आंसर कीजिए भैया। अमन बाबू, क्या सही उत्तर होगा?
बेहतरीन क्वेश्चन है। राम राम भैया, कैसे हो सारे लोग? यार शेयर करो तेजी से, तब तो आनंद आएगा। देखो भाई, थ्रोम्बोसाइट जो है, हम लोग कहते हैं ना ब्लड में, ब्लड में जो हम लोग कहते हैं प्लेटलेट्स, क्या कहते हैं, जो प्लेटलेट्स है उसका जैविक नाम क्या होता है? थ्रोम्बोसाइट होता है, ठीक है। और थ्रोम्बोसाइट का निर्माण बोन मैरो में अस्थिमज्जा में होता है। एक बीमारी होती है, याद रखिएगा, कालाजार। कालाजार से यही प्रभावित होता है, हम लोग कहते हैं बोन मैरो, ठीक है। कालाजार से यही प्रभावित होता है, याद रखिएगा। लीशमैनिया डोनावानी इसका वाहक होता है, याद रखिएगा। और सबसे बड़ी ग्रंथि अगर पूछी जाएगी मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, तो आपकी लीवर हो जाती है। अगर सवाल आए पित्त का निर्माण कौन करता है, पित्त यानी कि बाइल, बाइल का निर्माण भैया यकृत करेगा। और स्टोर कहाँ होगा, तो स्टोर गाल ब्लेडर यानी कि पित्ताशय में स्टोर होगा। हार्मोन हमारे शरीर में कभी भी इकट्ठे नहीं होते हैं, आवश्यकता करने, आवश्यकता पड़ने पर हार्मोन सिक्रेशन होता है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बंबई का सबसे क्रांतिकारी गुप्त संगठन कौन सा था बंबई का? मित्र मेला, अभिनव भारत, गदर पार्टी या अनुशीलन समिति? <clears throat> फटाफट आंसर करोगे भाई। Very good morning Rani Kumari, Kiran, Gulzar, Pawan, Roshan, सारे लोग भैया शेयर जरूर करते जाइएगा और फटाफट आंसर करते जाइएगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। बंबई का सबसे क्रांतिकारी गुप्त संगठन अभिनव भारत, ये किसका था भैया? बी डी सावरकर का, बी डी सावरकर का था। इस पॉइंट को आप लोगों को याद रखना है, ठीक है भाई, याद रहेगा। गदर पार्टी की स्थापना 1913 में हुई है और ये कहाँ हुई है? अमेरिका में, और अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में। कहाँ पर? सैन फ्रांसिस्को में। अब देखो पेपर सेटर ने क्या क्वेश्चन डाला, उसने कहा गदर पार्टी की स्थापना अमेरिका के किस स्थान पर होती है? दे दिया गया पूर्वी अमेरिका, पश्चिमी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका। अब बच्चा फंस गया, तो पश्चिमी अमेरिका में है भैया, ये ये पश्चिमी यूएसए में है, याद रखिएगा। कौन सा? सैन फ्रांसिस्को। ये सवाल आ चुका है, इसलिए इस तरीके के उसने किया क्या, इतिहास को भूगोल से जोड़ करके सवाल पूछ दिया। अब बच्चे फंस गए वहां पर, तो फंसना नहीं है भाई, ठीक है ना मेरे प्यारे विद्यार्थियों। ये बात मेरी समझ में आ गई, हाँ या ना, एक बार बताओगे सारे लोग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला सवाल है, द लायन ऑफ बॉम्बे के नाम से किसको जानते हैं? द लायन ऑफ बॉम्बे के नाम से भैया किसको जाना जाता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? द लायन ऑफ बॉम्बे के नाम से हम लोग किसको जानते हैं? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? बोलिए भाई फास्ट।
सारे लोग आंसर करोगे। द लायन ऑफ बॉम्बे के नाम से हम लोग किसे जानते हैं? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? देखो बहुत बढ़िया सवाल है यार, बहुत मस्त क्वेश्चन है। द लायन ऑफ बॉम्बे अगर कभी भी पूछा जाएगा तो द लायन ऑफ बॉम्बे हम लोग कहते हैं, किसको कहते हैं? फिरोज शाह मेहता। इनकी एक बहुत प्रसिद्ध पत्र भी है बॉम्बे क्रॉनिकल। बॉम्बे क्रॉनिकल इनका बहुत प्रसिद्ध पत्र भी है, याद रखिएगा। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने 7 अगस्त 1905 को एक आंदोलन चलाया। वो आंदोलन स्वदेशी आंदोलन कहा गया। वो आंदोलन भैया स्वदेशी आंदोलन कहा गया, बंगाल विभाजन के विरुद्ध चलाया गया था। दादा भाई नौरोजी को कांग्रेस का नाम इनके सुझाव पर रखा गया था। पहले नाम था इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस नाम था, इनके सुझाव पर कांग्रेस नाम रखा गया <clears throat> और इनको ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता, grand old man of India इनको कहा जाता है। तिलक बाबू कभी भी इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं रहे हैं भाई। इनको वैलेंटीन सिरोल ने भारतीय अशांति के जनक की संज्ञा दी है, वैलेंटीन सिरोल ने। अगला सवाल है, बंगाली समाचार पत्र किसके द्वारा संपादित था भाई? बंगाली समाचार पत्र, बहुत बढ़िया रोशन, ये बंगाली जो था ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी का था। किसका था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी का था, याद रखना है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहां पर यार इस सवाल से जुड़कर मैं कुछ और सवाल बता दूं, जो पत्र आप लोग नोट कर लोगे। एक प्रताप बहुत पूछा गया है आपके एग्जाम में, याद रखिएगा, गणेश शंकर विद्यार्थी का था। दूसरा नेशनल हेराल्ड, नेशनल हेराल्ड बहुत पूछा गया है, ये भी याद रखना है भाई, ये आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू का था। दूसरा कॉमनवील, कॉमनवील याद रखिएगा एनी बेसेंट का था। न्यू इंडिया याद रखना है, एनी बेसेंट का था। मराठा पत्र तिलक का है, केसरी पत्र तिलक का है। ये कुछ महत्वपूर्ण है, ये दोनों भैया हो गए आपके एनी बेसेंट के और ये दोनों तिलक के हो गए, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? ज्योतिबा फुले, गोपाल हरि देशमुख, आत्माराम पांडुरंग या बालकृष्ण जयकर? क्या आंसर हो जाएगा? <clears throat> बोलिए भाई। केसरी, मराठा, बिल्कुल। अब मराठा जो है वो अंग्रेजी भाषा में है और केसरी जो है वो मराठी भाषा में, उल्टा है, उल्टा है थोड़ा सा। भैया यूपीपी का बैच बिल्कुल बच्चे एकदम। लेखपाल का देखिए मैंने कल एक वीडियो आपको दिया था, आप लोग उसमें रणनीति जरूर देखिए, मेन चैनल पर है, आप सभी लोग उसको जरूर देखिएगा रणनीति को, ठीक है। चलिए देखो भाई, प्रार्थना समाज के संस्थापक की अगर कभी भी बात करते हैं तो प्रार्थना समाज का जो संस्थापक है वो भैया आपका आत्माराम पांडुरंग है। ज्योतिबा फुले दो से जुड़े हुए हैं, एक आप याद रखोगे गुलामगिरी, गुलामगिरी इनका एक संगठन, और दूसरा सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज, ये भी भैया इनसे जुड़े हुए, ठीक है। और गोपाल हरि देशमुख को हम लोग लोकहितवादी के नाम से जानते हैं। इस नाम से, लोकहितवादी के नाम से गोपाल हरि देशमुख को जाना जाता है। तो ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपका बन सकता है। अगला सवाल है भाई, विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? 5 जनवरी, 23 अप्रैल, 8 मार्च या 24 जनवरी। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस जो है ये आपका कब मनाते हैं, क्या आंसर होगा? बहुत बढ़िया सवाल है। देखो यार, अगर कभी आपसे पूछा जाएगा विश्व पक्षी दिवस, विश्व पक्षी दिवस, तो आप कहोगे यार 5 जनवरी। अगर कभी आपसे पूछा जाएगा अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, तो आप कहोगे 8 मार्च। अगर कभी पूछा जाएगा आपसे राष्ट्रीय बालिका दिवस, तो आप कहेंगे 24 जनवरी। बचा क्या? 23 अप्रैल। तो विश्व पुस्तक कॉपीराइट दिवस कब मनाया जाता है? 23 अप्रैल। भैया देखो, एक बड़ी आपको बुद्धिमानी काम करना है। ये जो मैं बताता हूँ ना, ये एक्सप्लेनेशन चारों विकल्पों का, अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो नोट कर लोगे, फंसेगा जरूर, इस बात की मेरी गारंटी है। आप चाहें जौन सा एग्जाम देने जाओ, चाहे आरएस का एग्जाम देने जाओ, आरपीएससी देने जाओ, यूपीएससी देने जाओ, यूपीपीएससी देने जाओ, निश्चित रूप से जो मैं बता रहा हूं इनमें से फंसेगा जरूर। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, किस राज्य की हाईकोर्ट देश की पहली पेपरलेस अदालत बन गई? अभी हाल ही में देश की पहली पेपरलेस अदालत डिक्लेयर की गई थी और वहां पर सारा काम डिजिटल मोड में होगा। पेपरलेस के मतलब सब कुछ डिजिटल मोड में, और ऐसी अदालत बन गई है केरला। अगर कभी आपसे पूछा जाएगा केरला का जो हाईकोर्ट है वो कहां पर स्थित है केरला के शहर में, एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ भाई। रानी, दीपक, सारे लोग बताओ यार, केरल का हाईकोर्ट कहां पर, किस स्थान पर स्थित है? इंटरनेशनल यूथ डे भैया 12 अगस्त को होता है, ठीक है। नेशनल यूथ डे 12 जनवरी, इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को, ठीक है बच्चे, याद रहेगा। देखो यार, हाईकोर्ट इसका केरल का कोच्चि में है, याद रखिएगा, कोच्चि नामक शहर में है। यह भी सवाल आ चुका है। मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट कहाँ है? जबलपुर में है। हाँ है जबलपुर। और जबलपुर भैया कहाँ है? नर्मदा नदी के किनारे। उत्तर प्रदेश हम लोग जानते हैं हाईकोर्ट इसका मेन इलाहाबाद में है, ब्रांच इसका कहाँ है इलाहाबाद का हाईकोर्ट का, तो वो आपका लखनऊ हो जाता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी लोगों के लिए अज्ञात धातु कौन सी थी? हम लोग एक बात जानते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के मतलब अंग्रेजी में कहते हैं Indus valley civilization. Indus valley civilization nature क्या था? एक कांस्ययुगीन सभ्यता थी, एक कांस्ययुगीन सभ्यता थी। आकार कैसा था? तो कहते हैं त्रिभुजाकार थी। कितना क्षेत्रफल था? तो बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर या किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल था, हम लोग जानते हैं। अब इसमें हम लोग कांस्ययुगीन सभ्यता है तो कांसा ऐसे तो बनेगा नहीं, जब तक कॉपर में बच्चे टिन मिलाओगे नहीं तब तक कांसा बनेगा नहीं। तो भैया टिन तो होगा, ठीक है, तांबा भी होगा। जब तांबे में टिन मिला होगा तभी तो कांसा बना। तो लोहे का कोई भी <clears throat> इंडस वैली सिविलाइजेशन में <clears throat> प्रयोग आपका नहीं हुआ है। ठीक है, <clears throat> बात समझ में आ गई सबको? चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> दंतकली मंदिर किस स्थान पर है? श्रीलंका या पाकिस्तान, चीन या नेपाल? फटाफट आंसर करोगे भाई। दंतकली मंदिर जो है ये आपका किस स्थान पर स्थित है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? <clears throat> वो कह रहे हैं तांबा, अरे भैया कांसा कैसे बन जाएगा यार जब तांबा नहीं होगा? तांबे में टिन मिलाओगे तभी तो कांसा बनेगा। <clears throat> बोलिएगा, सारे लोग आंसर करोगे भैया इसका। देखो बहुत बढ़िया सवाल है, इसको बहुत ध्यान से समझोगे। ये जो दंतकली मंदिर है ये आपका स्थित है नेपाल में, और नेपाल के काठमांडू में एक बड़ा प्रसिद्ध मंदिर है पशुपतिनाथ। पशुपतिनाथ भी मंदिर भैया यहाँ पर बड़ा प्रसिद्ध है, काठमांडू में है। श्रीलंका की बात करते हैं तो गोटबाया राजपक्षे यहाँ के राष्ट्रपति हैं, महिंद्रा राजपक्षे यहाँ के प्रधानमंत्री हैं, और श्रीलंका की कैपिटल जयवर्धनेपुरम कोट्टे है। पाकिस्तान की पहले राजधानी क्या थी? कराची थी, और अब कौन सी है? इस्लामाबाद है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। शशिधर जगदीशन, इनका संबंध किस बैंक से है? Axis bank, HDFC bank, State Bank of India या आईसीआईसीआई बैंक से? शशिधर जगदीशन ये एक बैंक के सीईओ हैं वर्तमान में, तो आप लोग बताओगे भैया किस बैंक के सीईओ हैं? देखो ये जो आपके शशिधर जगदीशन साहब हैं, शशिधर जगदीशन साहब ये वर्तमान समय में एचडीएफसी के ये सीईओ हैं। एचडीएफसी ये जो है ये आपका प्राइवेट सेक्टर का, प्राइवेट सेक्टर का सबसे बड़ा बैंक है। अब अगर यहां पर एक सवाल पूछा जाता है कि कुल संपत्ति, ध्यान दोगे, कुल संपत्ति और पूंजीकरण प्लस पूंजीकरण, कुल संपत्ति प्लस पूंजीकरण दोनों में अगर पूछा जाएगा तो आप कहोगे यार एचडीएफसी नंबर वन है, लेकिन केवल कुल संपत्ति में पूछा जाएगा तो आईसीआईसीआई, लेकिन ओवरऑल आरसीआई आईसीआईसीआई नंबर दो पर है, एक्सिस बैंक प्राइवेट सेक्टर में नंबर तीन पर है। ठीक है भैया, याद रहेगा, क्लियर है। और देखो ये सभी हेडक्वार्टर आपको जहां पर मिलेंगे सब बंबई में। परम पावन दलाई लामा ये पुस्तक किसने लिखी है? परम पावन दलाई लामा पुस्तक किसने लिखी है? आंसर करोगे वंदना द्विवेदी, जसवंत, विपिन, सारे लोग आंसर करेंगे भैया। तेजी से मेरे प्यारे विद्यार्थियों सभी लोग आंसर करते जाइएगा एकदम सटीक तरीके से। जो नहीं जानकारी है उसको नोट करोगे, ठीक है। ये नहीं कि बस चल रहा है रामायण सुन के बैठ गए, रामायण नहीं सुनना है, कॉन्सेप्ट को समझना है, प्रश्न नोट करने हैं, फैक्ट नोट करने हैं, वही बुद्धिमान है। लास्ट में उसी को फिल्टर करना है एग्जामिनेशन टाइम में। परम पावन दलाई लामा पुस्तक जो है वो तेंजिंग गायचे तेसोंग ने लिखी है। चक्कई अट्टम ये एक प्रसिद्ध नृत्य है भैया, कहाँ का है? केरल, तमिलनाडु या असम या सिक्किम का? कहाँ का है चक्कई अट्टम नृत्य? क्या सही उत्तर हो जाएगा भाई?
पीडीएफ मिल जाएगा भैया GS oblique GK by Alok sir पर। देखो भाई, चक्कई अट्टम बड़ा प्रसिद्ध नृत्य है, ये नृत्य आपका हो जाता है तमिलनाडु का, ठीक है। तमिलनाडु के और भी नृत्य हैं जैसे करागम, करागम तमिलनाडु का बहुत प्रसिद्ध नृत्य है। भरतनाट्यम, कौन सा? भरतनाट्यम, ये भी तमिलनाडु का प्रसिद्ध नृत्य है। केरल का पूछा जाएगा मोहिनी अट्टम, कौन सा भैया? मोहिनी अट्टम जो है ये केरल का है। कथकली, कौन सा है भाई? कथकली, ये भी आपका केरल का हो जाता है। असम के अगर पूछा जाएगा तो याद रखना है सत्तारिया है असम का, ठीक है, बिहू है असम का, अंकिया नाट है, खेल गोपाल है, महारास है, नटपूजा है, ये सब असम के हैं। आगे बढ़ते हैं। भारत ने शैक्षिक बुनियादी ढांचे के विकास के लिए किस देश के साथ समझौता किया था? आंसर कीजिए भाई। गुड मॉर्निंग प्रियंका गौतम, कैसे हो बच्चे? अमित बाबू कैसे हो आप? <clears throat> सारे लोग आंसर करेंगे। मुखौटा अरुणाचल प्रदेश का, असम का नहीं है, इसको करेक्ट कर लोगे। मुखौटा अरुणाचल प्रदेश का है रानी, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है भाई। देखो बहुत बढ़िया सवाल है। भारत ने शैक्षिक बुनियादी ढांचे के विकास के लिए अफगानिस्तान के साथ समझौता किया था। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है और काबुल में एक मुगल बादशाह का मकबरा है। किसका मकबरा है? बाबर का। बाबर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी, उसका नाम था तुजुक ए बाबरी, उसका नाम था तुजुक ए बाबरी। और ये तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी? तो ये आपकी लिखी है तुर्की भाषा में। किस भाषा में लिखी है? तुर्की भाषा में। अब अगर नेपाल की बात करेंगे राजधानी की, तो नेपाल की राजधानी यार काठमांडू है, ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है। और रसिया की बात करेंगे, यहाँ पर व्लादिमीर पुतिन जो प्रेसिडेंट हैं वो 2036 तक वहाँ के प्रेसिडेंट रहेंगे, ठीक है भैया, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य ने कोविड वॉरियर क्लब बनाया था? सबसे पहले जो सीवीसी बनाया था, कोविड वॉरियर क्लब सीडब्ल्यूसी, ये कोरोना वॉरियर क्लब बनाया था भाई। अब तो हम लोग जानते हैं यार कोविड नाइन्टीन से hundred percent, hundred percent vaccinated कौन सा हो गया है? हिमाचल प्रदेश। उसने कहा कोविड नाइन्टीन टीकाकरण हमारे यहाँ हंड्रेड परसेंट हो गया है, ठीक है भाई। अब देखो ओमिक्रॉन बहुत तेजी से फैल रहा है भैया, कोरोना ये समझ सकते हो कि हम लोग थर्ड वेव कह सकते हैं, आ गई तीसरी लहर। बहुत सजगता से रहना है, <clears throat> निकले ना बाहर तो सबसे अच्छा है, बहुत जरूरी काम हो तभी निकले, ये सबसे अच्छा तरीका, वरना कहीं ना कहीं आदमी इन्फेक्टेड जरूर हो जाता है। जिस राज्य ने कोविड वॉरियर क्लब बनाया था वो वेस्ट बंगाल था, और वेस्ट बंगाल एकमात्र ऐसा राज्य है जहां की सीएम महिला है।
पूरे भारत में किसी भी राज्य की सीएम महिला नहीं है, केवल वेस्ट बंगाल की है। Jaldapara national park, Buxa national park और Sundarban tiger reserve, Mahananda wild life sanctuary सब वेस्ट बंगाल में। ठीक है भाई। नागालैंड की राजभाषा अंग्रेजी है, याद रखिएगा, ये नागालैंड की राजभाषा अंग्रेजी है। पीसी महालनोबिस, ये राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस इनके नाम पर मनाते हैं हम लोग, इनके जन्म दिवस पर। और ये एक पुरस्कार इनके नाम पर शुरू किया गया, वो पहला पुरस्कार दिया गया था पहली बार, किसको दिया गया इनमें से आंसर करेंगे भाई सारे लोग। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, क्या आंसर हो जाएगा? देखो यार, ये जो पुरस्कार पीसी महालनोबिस पुरस्कार शुरू किया गया मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये पीसी महालनोबिस पुरस्कार जो प्रदान किया गया है, ये प्यारे विद्यार्थियों प्रदान किया गया है किसको? ये सी रंगराजन साहब को। ये आरबीआई के गवर्नर रहे हैं, उर्जित पटेल भी आरबीआई के गवर्नर, शशिकांत दास भी, ये एन गोपाल स्वामी ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं, ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं। अब यहाँ पर आरबीआई की बात आई है तो दो तीन चीजें याद रखिए। आरबीआई 1 अप्रैल 1935 में बना, इसका नेशनलाइजेशन 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ। इसके पहले गवर्नर सर ऑसबोर्न स्मिथ थे, पहले भारतीय गवर्नर इसके कौन थे? सी डी देशमुख साहब थे। और इसके बाद में इसके सबसे लंबे समय तक गवर्नर बनने वाले बेनेगल रामाराव थे, सबसे कम समय तक गवर्नर बनने वाले अमिताभ घोष साहब थे। ठीक है, इसका प्रारंभिक हेडक्वार्टर कलकत्ता में था, 1937 में हेडक्वार्टर कलकत्ता से बंबई की तरफ ट्रांसफर कर दिया गया। ये सारे एस्पेक्ट यहां से बनते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसान जनजाति किससे संबंधित है? उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड या केवल वेस्ट बंगाल या आंध्र प्रदेश या मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र? क्या आंसर होगा? <clears throat> फटाफट आंसर करोगे भैया मेरे प्यारे विद्यार्थियों। एक बार शेयर करो यार सारे लोग सेशन को, जितने लोग जुड़े हुए हैं एक बार शेयर जरूर कीजिए। देखो भैया बेहतरीन सवाल है, मस्त तरीके से समझोगे। किसान एक ट्राइब है और किसान ट्राइब उड़ीसा में भी है, वेस्ट बंगाल में भी है, बिहार में भी है, झारखंड में भी है। अब झारखंड की कुछ और स्पेशल ट्राइब्स याद रखिए। हो है झारखंड में, उरांव है झारखंड में, मुंडा है झारखंड में, ये सब आपकी झारखंड की कुछ स्पेशल ट्राइब्स है, याद रखना है। ठीक है भाई। और आंध्र प्रदेश की एक बड़ी प्रसिद्ध ट्राइब है चेचू, बहुत बार एग्जाम में पूछी गई, चेचू ये आंध्र प्रदेश की ट्राइब है, याद रखिएगा। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर क्या हो गया यार? उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड सभी में किसान जनजाति पाई जाती है। 2011 की जनगणना हुई, उसमें सबसे बड़ी जनजाति कौन सी थी? भील, भोटिया, कोल भुजिया। भील, भोटिया, कोल भुजिया कौन सी थी? क्या आंसर हो जाएगा? फटाफट आंसर करोगे भैया।
देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। और सबसे बड़ी जनजाति भील थी भाई, कौन सी थी? भील सबसे बड़ी जनजाति थी 2011 की जनगणना के अनुसार। नेकारा सम्मान योजना जो है वो किस राज्य ने शुरू की? ये बेसिकली बुनकरों के लिए थी। ये किसके लिए थी? जो बुनकर थे, उन बुनकरों को वजीफा देने के लिए योजना शुरू हुई थी, बुनकरों को वजीफा देने के लिए कोरोना टाइम में। और ये शुरू की थी भाई कर्नाटक सरकार ने। कर्नाटक की भाषा हम सारे लोग जानते हैं यार, कन्नड़ है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है और बेंगलुरु शहर की स्थापना किसने की थी? केम्पेगौड़ा ने की थी। केम्पेगौड़ा एक व्यक्ति का नाम है, याद रखिएगा। और इनकी अभी 108 फीट ऊंची कांसे की प्रतिमा बेंगलुरु शहर में स्थापित की गई है, याद रखना है। बनेरघट्टा नेशनल पार्क भी यहीं पर है, इसरो का हेडक्वार्टर भी बेंगलुरु में ही है, ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, राप्ती और रोहिणी नदियों का संगम कहाँ पर होता है? क्या आंसर होगा यार? राप्ती और रोहिणी नदियों का जो संगम है वो भैया कहाँ पर होता है? कह रहे हैं नेट ठीक करो। नेट तो एकदम परफेक्ट चल रहा है यार, नेट में तो कोई दिक्कत नहीं है, एकदम चौकस चल रहा है यार। शुभम तुम्हारे में दिक्कत है? <clears throat> नेट में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, एकदम ओके चल रहा है भाई। क्योंकि हमारे पास एक स्क्रीन लगा रहता है, उस स्क्रीन पे लैपटॉप पे हम देख लेते हैं कि नेट कहीं हैंग तो नहीं कर रहा है या कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई भी समस्या नहीं हो रही है, ठीक है, बिल्कुल एकदम ओके है यार। जिसको दिक्कत हो रही है वो रिफ्रेश करेगा अपने डिवाइस को। राप्ती और रोहिणी नदियों के संगम पर जो स्थित है वो भैया गोरखपुर हो जाता है। अब गोरखपुर की बात करेंगे तो याद रखिएगा कि यहाँ पर टेराकोटा, टेराकोटा को भैया जीआई टैग दिया गया था। क्या दिया गया था? जीआई टैग टेराकोटा को दिया गया। अंबाला में गांधी जी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को, नाथूराम गोडसे को, अभी बड़ा गोडसे के ऊपर एक बाबा थे, वो कह रहे गोडसे को नमस्कार है, कह रहे थे ना, गांधी की बुराई कर रहे थे, धर लिए गए। अभी एक बाबा जी थे, आप लोगों ने देखा होगा, ये बहुत चर्चा में रहा था, काली चरण उनका नाम था, न्यूज में बहुत चर्चा में था, ठीक है। लाहौर जो है रावी नदी के किनारे स्थित है और हम लोग जानते हैं कि लाहौर में कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा है, लाहौर में जहांगीर का मकबरा है, लाहौर में नूरजहां का मकबरा है, लाहौर में अनारकली का मकबरा है। इतने सारे मकबरे लाहौर में स्थित हैं। बिल्कुल भाई, वंदना द्विवेदी आपका नाम ले लिया, मैं एक बार सबके नाम ले लेता हूं, आप लोग शेयर जरूर कर दीजिए। वंदना, सरोज, योगी जी, शुभम, जसवंत, सरोज, नवीन और गेमिंग स्टार, कृष्णा, अंकित, रानी कुमारी, सारे लोग भैया, ठीक है, सबका नाम ले लिया। देखो चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल में किसे मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया था? मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से <clears throat> बिल्कुल भाई आपका नाम ले लिया बच्चे, बंदा आपका नाम ले लिया, शुभम आपका नाम ले लिया, जसवंत आपका भी नाम ले लिया। एक बार आंसर करोगे भाई सारे लोग। <clears throat> देखो बहुत बढ़िया सवाल है। मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 ये जो दिया गया है, ये दिया गया है भैया डेनमार्क को। और मदर टेरेसा दिवस ये अल्बानिया में मनाया जाता है। और अल्बानिया में कब मनाया जाता है? 19 अक्टूबर को। अच्छा क्यों मैंने ये बात बताई? इसलिए बताई क्योंकि मदर टेरेसा अल्बानिया की ही थी। इस अल्बानिया की राजधानी तिराना है। क्या है? तिराना अल्बानिया की राजधानी है। मदर टेरेसा जी को उन्नीस सौ उन्नासी में इनको मिला है नोबेल प्राइज, 1980 में भारत रत्न, और इसके बाद रेमन मैग्सेसे से भी इनको पुरस्कृत किया गया था, याद रखना। गणेश शंकर विद्यार्थी का संबंध किस पत्र से है? न्यू इंडिया, कॉमनवेल्थ, अलविलाग या इनमें से कोई नहीं। गणेश शंकर विद्यार्थी का संबंध जो है इनमें से किस पत्र से है? बिल्कुल बलवंत सिंह भैया आंसर करते रहिए। एक और एक बार सारे लोग शेयर जरूर कर दीजिएगा, आंसर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसका आंसर क्या होगा? देखो यार, गणेश शंकर विद्यार्थी की बात करते हैं तो गणेश शंकर विद्यार्थी का जो संबंध है वो बच्चे आपका हो जाता है किससे? प्रताप पत्र से। प्रताप जो है वो गणेश शंकर विद्यार्थी का है। ये दोनों तो आपके एनी बेसेंट के हैं। ये किसकी है? एनी बेसेंट की। अब देखो एनी बेसेंट के बारे में बच्चों में जो सबसे बड़ी भ्रांति है, सवाल आता है लगा के चले आते हैं, गलत। एनी बेसेंट जो है वो आपकी याद रखना नागरिकता इनकी जो है वो ब्रिटेन की है, ठीक है, ब्रिटेन की नागरिकता है, लेकिन आयरलैंड इनकी कर्मभूमि है क्योंकि आयरिश मूवमेंट से संबंधित हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। ब्रिटेन की नागरिकता और आयरिश इनकी हो जाती है कर्मभूमि आयरलैंड। थोटी जनजाति किससे संबंधित है? महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश या मध्य प्रदेश? थोटी जनजाति किससे संबंधित है? प्रश्न का सही उत्तर भैया क्या होगा? थोटी। बिल्कुल बच्चे एकदम शुभम बाबू आंसर कीजिए सारे लोग, सही उत्तर क्या होगा इसका? बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, देखिए बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, फटाफट आंसर करोगे। थोटी जनजाति अगर कभी पूछी जाएगी तो थोटी जनजाति भी भाई आंध्र प्रदेश की हो जाती है। कहाँ की हो जाती है? आंध्र प्रदेश की हो जाती है, ठीक है। और देखो भील यहाँ पर पाई जाती है, मीणा भी यहाँ पर पाई जाती है कुछ हद तक, ठीक है। वैसे मीणा सबसे बड़ी ट्राइब कहाँ की है? तो वो आपकी राजस्थान की हो जाती है, ठीक है बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, लीवर का भार शरीर के भार का कितना भाग होता है? लीवर का भार शरीर के भाग का कितने भाग होता है? पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ के लिए तुम लोग मत परेशान हुआ करो, पीडीएफ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर समझना है, समझ रहे हैं ना। पीडीएफ का दुनिया भर की किताबें मार्केट में मिल रही हैं, अगर ऐसा होता तो हर व्यक्ति जो है किताब लेकर के सेलेक्ट हो जाता, ठीक है <clears throat> क्लियर है।
देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल है। लीवर का भार जो है वो शरीर के भार का एक बटे पचासवां भाग होता है। और लीवर जो है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे बड़ी ग्रंथि है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर है भैया। आगे बढ़ते हैं। महेश्वर बांध किस नदी पर बना हुआ है? देखो बहुत बढ़िया एक कोड है, उस कोड को याद रखते हैं I S B M. I से इंदिरा सागर बांध, आई से इंदिरा सागर बांध, एस से सरदार सरोवर बांध, एस से सरदार सरोवर बांध, बी से बारगी बांध, बारगी बांध, एम से महेश्वर बांध, एम से महेश्वर बांध। ये कोड जो है ये नर्मदा नदी पर बने हुए बांध का कोड है, ये नर्मदा नदी पर बने हुए बांध हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। अभी मैंने आपको बताया एक टी सेतु बनाया गया, बनाया गया ना, ये महानदी पर कटक में बनाया गया। महानदी पर हीराकुंड बांध भी है। दामोदर को बंगाल का शोक कहते हैं। लूनी नदी कच्छ के रण में विलुप्त हो जाती है, लेकिन ये निकलती कहाँ से है? अजमेर से निकलती है भाई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्लैक बक ये किस राज्य का आधिकारिक जो है वो जानवर है? ब्लैक बक। बिल्कुल बच्चे संजय बाबू हंड्रेड परसेंट कराएंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट कराएंगे, याद रखना है। देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल है। ब्लैक बक पूछा गया है, ये जो ब्लैक बक है ये किस राज्य का आधिकारिक जानवर है? तो इसका आंसर हो जाएगा यार आंध्र प्रदेश। ब्लैक बक किसका है भैया? आंध्र प्रदेश का है। ठीक है भाई, याद रहेगा। और अगर पूछा जाएगा कॉफी के उत्पादन में, कॉफी के उत्पादन में भारत का नंबर वन राज्य तो कर्नाटका हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, Who was the first deputy chairman of the planning commission? योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? गुलजारी लाल नंदा, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री या जवाहरलाल नेहरू? क्या आंसर हो जाएगा? प्लानिंग कमीशन के पहले डिप्यूटी चेयरमैन कौन थे? देखो बहुत बढ़िया सवाल है। योजना आयोग कब बना? ये 15 मार्च 1950 को योजना आयोग बनता है। 15 मार्च 1950 को योजना आयोग बनता है। और योजना आयोग के जो पहले उपाध्यक्ष थे, जो योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे वो भैया आपके कौन थे? गुलजारी लाल नंदा। ये गुलजारी लाल नंदा जो हैं, ये जब पंडित नेहरू की मृत्यु हुई, पंडित नेहरू की जब मृत्यु हुई तब ये प्रधानमंत्री बने। उसके बाद में जब लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु होती है तब ये प्रधानमंत्री होते हैं। तो यानी कि जब दोनों की मृत्यु होती है तो दोनों बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री नंदा जी बनते हैं। मोरारजी देसाई अभी तक के सबसे वृद्ध प्रधानमंत्री और ऐसे एकमात्र व्यक्ति भी हैं जिनको भारत सरकार का सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न और पाकिस्तान का सर्वोच्च सम्मान निशान पाकिस्तान दोनों दिया गया है। लाल बहादुर शास्त्री मरणोपरांत भारत रत्न प्राप्त करता पहले व्यक्ति। इसका आंसर दीजिएगा भैया, चुकिका माता किस धातु से संबंधित है? <clears throat> फटाफट आंसर कीजिएगा भाई। चुकिका माता जो है ये किस धातु से संबंधित है, क्या आंसर होगा? देखो बहुत बढ़िया सवाल है। गोल्ड से तो होगा नहीं। भारत में कोलार और हट्टी दो याद रखनी है, गोल्ड से है, ठीक है। चुकिका माता ये तांबे की है, तांबे की। और तांबे से रिलेटेड भारत में दो स्थल, एक मध्य प्रदेश का मलाज खंड है और दूसरा ही आपका है वो कहाँ का है यार तांबे का, वो आपका हो जाता है खेतड़ी झुंझुनू जिले का, राजस्थान का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला सरस्वती सम्मान किसे मिला था? विजय तेंदुलकर, हरिवंश राय बच्चन, सचिन तेंदुलकर या शिवा रेड्डी? पहला जो सरस्वती सम्मान है भैया ये किसे प्राप्त किया गया था, किसे प्रदान किया गया था, आंसर करोगे। डायमंड मध्य प्रदेश के पन्ना हीरा कह सकते हो, वहां से निकाला जाता है भाई अंकित। और वर्ल्ड में हम लोग जानते हैं साउथ अफ्रीका, ठीक है अंकित बाबू, याद रहेगा भाई। बोलोगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एक बार शेयर कीजिए सेशन को तेजी से। पहला सरस्वती सम्मान जो है हरिवंश राय बच्चन जी को दिया गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सुल्तानगढ़ी किसका मकबरा है? बलबन, नसीरुद्दीन महमूद, कुतुबुद्दीन ऐबक या इनमें से कोई नहीं? सुल्तानगढ़ी भैया किसका मकबरा है, बोलिएगा सारे लोग। देखो यार सुल्तानगढ़ी जो मकबरा है याद रखना है, ये सुल्तानगढ़ी जो मकबरा है ये बच्चे हो जाता है नसीरुद्दीन महमूद इल्तुतमिश के पुत्र का। बलबन ने एक सैन्य विभाग की स्थापना की थी, उसका नाम था दीवान आरिज, इसकी स्थापना की थी। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है ये दिल्ली सल्तनत का संस्थापक है, दिल्ली सल्तनत का संस्थापक जो है वो ऐबक है, याद रखना चाहिए आप। ऐबक का जो अर्थ होता है वो होता है चंद्रमा का देवता, चंद्रमा का देवता जो है वो ऐबक का अर्थ होता है। ये पॉइंट आपको याद होना चाहिए, ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल का आंसर करोगे भाई आप लोग, जल्दी से आंसर कीजिए। विश्व हीमोफीलिया दिवस जो है ये आपका कब मनाया जाता है? विश्व हीमोफीलिया दिवस जो है ये आपका कब मनाया जाता है, क्या आंसर होगा? बोलिए भाई फटाफट आंसर करो। विश्व हीमोफीलिया दिवस जो है ये आपका कब मनाया जाता है? प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? ममता बच्चे very good morning, very good morning Ankit, सारे लोग सटीक आंसर कीजिएगा। देखो विश्व हीमोफीलिया दिवस आपका मनाते हैं सत्रह अप्रैल को, बाईस अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस, सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भारत में सूचना क्रांति के जनक कौन से प्रधानमंत्री हैं? इंदिरा गांधी, राजीव गांधी या पीवी नरसिम्हा राव या विश्वनाथ प्रताप सिंह? किसको मानते हैं सूचना क्रांति का जनक जो है? देखो भैया सूचना क्रांति का जो जनक है वो किसको मानते हैं? सूचना क्रांति का जो जनक माना जाता है वो राजीव गांधी को माना जाता है। किसको? राजीव गांधी को। राजीव गांधी जो हैं वो सबसे युवा प्रधानमंत्री रहे हैं। इनके समाधि स्थल का नाम वीरभूमि है। इनके समाधि स्थल का नाम वीरभूमि है, याद रखना है। पीवी नरसिम्हा राव साहब, इनको आधुनिक चाणक्य कहते हैं। दक्षिण भारत से दक्षिण भारत से बनने वाले पहले प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव साहब। जब ये प्रधानमंत्री बने तो ना ही लोकसभा के सदस्य थे, ना ही राज्यसभा के सदस्य थे, बाद में नांदेड़ से बनते हैं। बीपी सिंह साहब, अविश्वास प्रस्ताव, अविश्वास प्रस्ताव सबसे पहले इनके खिलाफ लाया जाता है। और इंदिरा गांधी ये पहली महिला प्रधानमंत्री होती है। पहली महिला प्रधानमंत्री की अगर बात करेंगे, पहली महिला प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी हो जाती है भाई। ठीक है बच्चे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, वैश्विक परिवार दिवस कितनी तारीख को मनाते हैं? एक जनवरी, एक दिसंबर, एक जुलाई, चौदह नवंबर। वैश्विक परिवार दिवस ये आपका कब मनाते हैं? बोलोगे भाई फास्ट, तेजी से आंसर कीजिएगा, जल्दी से आंसर कीजिए, सही उत्तर क्या होगा? फटाफट आंसर करोगे भाई, तेजी से आंसर कीजिए भाई, जल्दी से आंसर करोगे भैया, क्या हो जाएगा? फटाफट से आंसर कीजिए यार, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा? बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है भैया, देखो बड़ा बेहतरीन सा क्वेश्चन है। ठीक है, देखो इसको समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा, ये प्रश्न बड़ा शानदार है। वैश्विक परिवार दिवस पूछा जाएगा तो एक जनवरी, और अगर पूछा जाएगा इंटरनेशनल फैमिली डे, अगर कभी इंटरनेशनल फैमिली डे पूछा जाएगा तो इंटरनेशनल फैमिली डे जो है वो आपका बच्चे मनाया जाता है कब? ये पंद्रह मई को इंटरनेशनल फैमिली डे मनाते हैं। ठीक है, एक दिसंबर को अगर पूछा जाएगा तो एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाते हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा। और एक जुलाई को अगर पूछा जाएगा तो भैया डॉक्टर्स डे मनाते हैं। चौदह नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज डे और चिल्ड्रंस डे, ये दोनों चौदह नवंबर को मनाए जाते हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं भाई। सर्वप्रथम कौटिल्य ने, सर्वप्रथम कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में किस शब्द का प्रयोग किया? सबसे पहले कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में किस शब्द का प्रयोग किया? एक बार तेजी से आंसर कर दोगे भाई सारे लोग।
बोलिए भाई फर्स्ट। ठीक है भाई, देखो यार बहुत बढ़िया सवाल है। सर्वप्रथम कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में जिस शब्द का प्रयोग किया वो केवल भारत। अब कौटिल्य की जब बात करते हैं तो इसके तीन नाम हैं। इसका जो वास्तविक नाम है वो बच्चे विष्णुगुप्त है, और इसके पिता का नाम चणक था तो इसीलिए चाणक्य के नाम से जाना गया, और अपनी कुटिल नीति से विख्यात हुआ तो इसलिए कौटिल्य के नाम से जाना गया, अपनी कुटिल नीति के कारण कौटिल्य के नाम से जाना गया। तो आंसर क्या हो जाएगा यार इसका? इसका आंसर हो गया भैया केवल भारत। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश को किस संविधान संशोधन से एक राज्य बनाया गया? अरुणाचल प्रदेश को फटाफट आंसर करोगे आप। अरुणाचल प्रदेश जो राज्य बना है वो कौन से संविधान संशोधन से अरुणाचल प्रदेश को राज्य बनाया गया है? आंसर कीजिएगा। देखो यार, अरुणाचल प्रदेश को जो <clears throat> राज्य बनाया गया है वो बच्चे पचपन में संविधान संशोधन से, ठीक है, इकसठ में संविधान संशोधन से जो वोट में इलेक्शन में वोट करने की आयु इक्कीस साल थी उसको अट्ठारह साल कर दिया गया इकसठवें से, और ये उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ और ये इम्प्लीमेंटेशन हो गया उन्नीस सौ नवासी में। राजीव गांधी उस समय प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा ये किया गया था, याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उत्तरापथ स्वामी किसे कहा गया? गोपाल को, धर्मपाल को, कुमार गुप्त को या मदनपाल को? किसको भैया उत्तरापथ स्वामी कहा गया है? आंसर कीजिएगा, <clears throat> बोलिएगा, <clears throat> सारे लोग आंसर करोगे भैया। उत्तरापथ स्वामी जो है ये भैया किसको कहा गया है? सही उत्तर क्या होगा? देखो यार, उत्तरापथ स्वामी अगर पूछा जाएगा तो ये धर्मपाल को, और धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना कराई। ठीक है, गोपाल पाल वंश का संस्थापक है, इसने ओदंतपुरी इसने ओदंतपुरी विश्वविद्यालय का निर्माण कराया। कुमार गुप्त साहब ने पूछा जाएगा तो नालंदा विश्वविद्यालय जो है वो कुमार गुप्त साहब ने स्थापित कराया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लोक लेखा समिति का कार्यकाल कितना होता है? एक साल, दो साल, तीन साल या पांच साल? लोक लेखा समिति का जो कार्यकाल है वो बच्चे कितना होता है? देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल है। पब्लिक अकाउंट कमेटी की बातचीत की गई है। पब्लिक अकाउंट कमेटी बेसिकली ये बाईस सदस्यीय एक समिति होती है जिसमें पंद्रह सदस्य लोकसभा से होते हैं और जिसमें सात सदस्य राज्यसभा से होते हैं। इतनी बात समझ में आ गई। और इसका जो हमेशा जो नेता होता है वो कोई विरोधी पार्टी का होता है, इसका अध्यक्ष, और इसका कार्यकाल हमेशा एक साल का होता है, हर साल ये बनाई जाती है। तो आंसर क्या हो जाएगा यार? एक साल।
एकदम क्लियर कट समझ में आ गया भाई, हाँ या ना? एक बार मेरे प्यारे विद्यार्थियों शेयर कर दोगे सारे लोग, माही, कृष्णा, लवली, सतीश, हरी, रोशन, राजेश, गेमिंग, सभी लोग शेयर कर दोगे यार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैसें <clears throat> भूकंप से पहले भूमि से निकलती हैं? <clears throat> कौन सी है? जीनान, आर्गन, हीलियम या रेडॉन? <clears throat> बोलोगे भाई फर्स्ट। देखो यार, कभी पूछा जाएगा भूकंप से पहले कौन सी गैस निकलती है तो ये आंसर हो जाएगा यार रेडॉन, ठीक है, याद रहेगा सारे लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, तमिलनाडु में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान स्थित नहीं है? मृगावती, पालनी, अन्नामलाई, गुइंडी। देखो यार, ये तमिलनाडु में, ये तमिलनाडु में, ये तमिलनाडु में, जल्दी से बताओ मृगावती कहाँ है? कल मैंने बताया था आपको ये मृगावती भैया कहाँ है? बोलिए। लवली, राजेश, कृष्ण, अंकित, रोशन, गेमिंग, शशांक, नवीन, हरिशंकर, सारे लोग आंसर करते जाइए भाई बेहतरीन तरीके से, ठीक है ना। हाँ तेलंगाना, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, मृगावनी ये हो गया भाई। दक्षिण एशियाई खेलों की शुरुआत, दक्षिण एशिया मतलब समझते हो ना, सैफ, ये खेल यार शुरू हुए थे काठमांडू में, नेपाल की राजधानी में, ठीक है। कनाडा, ये सबसे लंबी तटरेखा इसी की है विश्व में, इस देश की सबसे लंबी तटरेखा अगर पूछी जाएगी किसकी है तो आपकी इसी की है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कॉलरा, एंथ्रेक्स और क्षय रोगों का अध्ययन जो है वो इनके लिए किसको जाना जाता है? रोनाल्ड रास, रॉबर्ट कोच या लुई पास्चर या चार्ल्स लीवरन। हमने एक सवाल आपको बताया था, बहुत बढ़िया, हमने कब बताया था सूक्ष्म जीविकी के जो जनक माने जाते हैं वो रॉबर्ट कोच को माना जाता है, इसीलिए माना जाता है इन्होंने कॉलरा, एंथ्रेक्स और क्षय रोगों के ऊपर गहन अध्ययन किया। रोनाल्ड रास साहब जो हैं ये मलेरिया के, ये मलेरिया के। लुई पास्चर साहब ने रेबीज का टीका खोजा था, रेबीज टीका भैया लुई पास्चर साहब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, खेसारी दाल खाने से कौन सा रोग होता है? देखो खेसारी दाल मैंने सवाल कराया हुआ है, बच्चे कहते हैं सर होती कैसी दाल है? जैसे हम लोग कहते हैं ना यार, एक दाल है मार्केट में लेने गए, एक है साठ रुपए किलो, दूसरी है सौ रुपए किलो, अरहर की दाल में खासकर। तो ये बेसिकली एक तरीके के बीज होते हैं, वो उस दाल में मिले हुए होते हैं, थोड़ा सा हरापन सा रहता है, हरे भी दाल होगी और थोड़ी सी पीली दाल भी होगी, बड़े मिक्स रहती है। तो ये खेसारी दाल होता है, इससे लेथाइरिज्म नामक रोग हो जाता है। वर्ल्ड डायबिटीज डे ये आपका चौदह नवंबर को होता है, याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शरीर में ऊतकों का उत्पादन किसके द्वारा होता है? ऊतक, इनका उत्पादन कौन करता है भाई? फटाफट आंसर करोगे भाई सारे लोग।
देखो भैया, <clears throat> ऊतकों का जो उत्पादन है, जो ऊतकों का उत्पादन है वो भैया प्रोटीन, जो ऊतकों का उत्पादन है वो आपका किसके द्वारा होता है? प्रोटीन के द्वारा। ठीक है, याद रहेगा सारे लोगों को। विटामिन जल में बसा में दो तरीके के हैं, जल में बी और सी, बसा में ए डी ई और के। कार्बोहाइड्रेट भैया किसमें होता है? तो हम लोग कहते हैं सबसे अधिक आलू में। ठीक है, याद रहेगा। मक्खन वगैरह में फैट होता ही है। कौन सा एक त्वचा रोग है इनमें से? त्वचा रोग कौन सा? एनीमिया, पेलाग्रा, ऑस्टियोमलेशिया, रिकेट्स, इनमें से त्वचा रोग कौन सा है? एक बार तेजी से आंसर कर दीजिएगा भाई। वीडियो को शेयर करो यार सारे लोग, तब तो मजा आएगा। जितने लोग भी जुड़े हुए हो यार, सभी लोग एक बार शेयर करो तेजी से, समझे? हर एक विद्यार्थी शेयर करेगा, कोई ऐसा विद्यार्थी नहीं होना चाहिए जो वीडियो को भैया शेयर ना करे। हर एक विद्यार्थी शेयर कर देगा तो एकदम आनंद आएगा। ठीक है भैया, सभी लोग। तो बहुत बढ़िया सवाल है, इसका सही आंसर जो है वो पेलाग्रा हो जाएगा। ठीक है, त्वचा रोग, एनीमिया खून की कमी से, ऑस्टियोमलेशिया हड्डी से, रिकेट्स भी हड्डी से। आगे बढ़ते हैं। मतदान स्याही के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? इलेक्शन में वोट देने जाते हैं हम और आप, तो वोट देने के दौरान एक बात देखते हैं कि एक हमारे उंगली पर एक स्याही लगाई जाती है, काले रंग की एक बूंद सी टपका दी जाती है, या फिर वो पहचान हो जाती है। हम लोग ऐसे सेल्फी लेकर फोटो खिंचाते हैं, ये वोट दे दिया करते हैं ना, बहुत सारे लोग फेसबुक वगैरह पे अपडेट करते हैं। जैसे जब नए नोट आए थे तो लोग नया नोट बीस का, नया नोट पचास का, ये सब आजकल तो बड़ा ज़बरदस्त ट्रेंड है। इससे अच्छी चीज़ अवेयरनेस भी फैलती है, तो लोग सोचते हैं यार हम भी करें, हम भी डालेंगे अपना फोटो, ये भी होता है, होता है ना। तो मतदान स्याही जो है ये आपका सिल्वर नाइट्रेट होता है। कौन सा होता है? सिल्वर नाइट्रेट होता है मतदान स्याही। आगे बढ़ते हैं। ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी नियुक्त किया गया है ममता शर्मा, अलका मित्तल, रूपा मिश्रा या इनमें से कोई नहीं। किसको नियुक्त किया गया है भाई? Oil and natural gas corporation का ओएनजीसी। बोलो भाई। <clears throat> बिल्कुल अंकित बाबू, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत शानदार। रानी कुमारी बहुत बेहतरीन आंसर देते रहिए। कह रहे हैं अलका जी हैं, अलका जी हैं, अलका कौन? अलका गौतम, अलका रानी कौन? अलका मिश्रा कौन? अलका मित्तल। <coughs> कौन है भाई? अलका मित्तल है। ठीक है, मिश्रा इस नहीं है, अलका मित्तल, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हेरात पर्व का संबंध किस राज्य से है? और ये बड़ा अच्छा पर्व है, इसका एक और बड़ा प्रसिद्ध नाम है, इसका जो एक और प्रसिद्ध नाम है उसको बोलते हैं बटुकनाथ।
बटुकनाथ पर्व भी बोलते हैं इसको। और इसका एक और वो नाम है महाशिवरात्रि पर्व, ये भी बोलते हैं। और ये सब मनाया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में। कहाँ पर मनाया जाता है? जम्मू एंड कश्मीर में मनाया जाता है, याद रखना है, ठीक है। अब रऊफ डांस अगर पूछा जाएगा, रऊफ जम्मू एंड कश्मीर हो जाता है भाई। मटकी और स्वांग कहाँ का डांस है? मध्य प्रदेश का, ठीक है भाई, याद रहेगा। अब एक सवाल है, मैंने आपसे कई बार पूछा है, एक राजदरी जलप्रपात, राजदरी जलप्रपात और दूसरा देवदरी जलप्रपात। ये जो राजदरी और देवदरी जलप्रपात हैं ये दोनों कहाँ पर स्थित हैं, एक बार बता दीजिए, सवाल आया हुआ है, फटाफट बता दोगे भाई। राजदरी और देवदरी जो जलप्रपात हैं ये आपके कहाँ पर हैं? क्या सही उत्तर हो जाएगा भैया? राजदरी और देवदरी जो जलप्रपात हैं ये आपके कहाँ पर हैं? प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, बोलिएगा। देखो राजदरी और देवदरी जलप्रपात हैं ये आपके चंदौली जिले में बनारस के पास, ये चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर, नेशनल पार्क के अंदर है, ठीक है, याद रखिएगा। टी सेतु अभी हमने बताया, ये टी सेतु का उद्घाटन किया था अभी भाई, और ये आपका उड़ीसा में, कटक में, कटक में और महानदी पर, तो आंसर क्या हो जाएगा यार, महानदी, ठीक है भाई, याद रहेगा। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है, कावेरी को दक्षिण की गंगा कहते हैं, शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी पर है। अब बच्चे कहते हैं सर दक्षिण की गंगा आए, की लगा हो तो कावेरी लगाना है, दक्षिण गंगा केवल लिखा हो तो गोदावरी लगाना है, ठीक है। ब्रह्मपुत्र भारत की सबसे बड़ी नदी है, सबसे लंबी गंगा, सबसे बड़ी ब्रह्मपुत्रा, याद रखना है, ठीक है भाई। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा भूकंप और अकाल, कौन सा भूकंप और अकाल का सबसे पहला लिखित साक्ष्य हमको देता है, क्या आंसर हो जाएगा? <clears throat> बोलोगे भाई फर्स्ट, भूकंप और अकाल का सबसे लिखित साक्ष्य कौन सा देता है, क्या सही उत्तर होगा? देखो यार, भूकंप और अकाल की जब भी हम बात करते हैं, जब भी कभी हम लोग भूकंप और अकाल की बात करते हैं तो एक चीज जरूर याद रखिएगा, भूकंप और अकाल का जो लिखित साक्ष्य देता है, जो लिखित साक्ष्य हमको भूकंप और अकाल का देता है, वो बच्चे हो जाता है आपका सामवेद, ठीक है। और जादू से संबंधित कौन सा अथर्ववेद, कर्मकांडी वेद कौन सा यजुर्वेद, सबसे पुराना आपका यजुर्वेद। वेदों का सही क्रम मैंने बीसों बार बताया है, एक कोड याद रखो यार, रायसा, ऋग्वेद है, यजुर्वेद है, सामवेद है, अथर्ववेद, ठीक है भैया, प्यारे विद्यार्थियों याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, चीन में सांस्कृतिक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? चीन में जो हमारा कल्चरल था उसका नेतृत्व भैया किसने किया? सांस्कृतिक जो क्रांति है, कल्चरल रेवोल्यूशन है, उसका नेतृत्व चीन में किसने किया? माओ जेडांग, लेनिन, ये देंग सियोपिंग, या इनमें से कोई नहीं?
एक बहुत पहले एक लोग थे, छोटे थे, तो वो मुझे बताया करते थे, बड़ा मज़ेदार है। कहते थे चाइना में मालूम है नाम कैसे पढ़ते हैं? कहते हैं क्या होता है, जब बच्चा पैदा होता है तवे के ऊपर पानी डालते हैं तो जैसी आवाज़ होती है वैसा नाम रख देते हैं। वो मजाक बड़ा करते थे ज़बरदस्त, कहते थे ऐसे नाम रखे जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे हम लोग कहते हैं ना, यहाँ नाम ले दिया गया बेन जियाबाओ, ठीक है, और नाम ले दिया गया माओ जेदांग देन जी ओ पिंग, तो हम लोग कहते हैं बड़े अटपटे से नाम है। तो ऐसे आप सोचो, चाइना में, अमेरिका में, ब्रिटेन में, जर्मनी में, कनाडा में जब ये नाम लिए जाते होंगे, मनोहर, रामलाल, सरोवर, तो लोग कहते हैं यार ये कैसे नाम है। तो अपने वहाँ की उनकी अपनी विशेष के हिसाब से नाम है और हम लोग अपने विशेष के हिसाब से नाम रखें। हर एक नाम का एक विष होता है, समझते ना। तो ये एक बड़ा जबरदस्त एक ट्रेंड है, ठीक है भाई, बिल्कुल संगीत से रिलेटेड सामवेद है। और ये भाई माओ जेदांग कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रमुख विमर्शी अंग कौन सा है? यूएनओ का प्रमुख विमर्शी अंग कौन सा है? देखो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो प्रमुख विमर्शी अंग है वो आपका हो जाता है महासभा, ठीक है। सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य होते हैं? पांच। कौन कौन से एक बार बताओगे कमेंट सेक्शन में, जल्दी से बताओगे भाई कौन कौन से सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं। पौधों के किस हिस्से से हल्दी प्राप्त होती है? जड़, तना, पत्ती या इनमें से कोई नहीं। किस हिस्से से पौधे के हमको हल्दी प्राप्त होती है? जड़ से, तने से, पत्ती से या इनमें से कोई नहीं। क्या सही आंसर हो जाएगा भाई? जड़ से, तने से, पत्ती से या इनमें से कोई नहीं। किससे प्राप्त होती है भाई हल्दी? बोलोगे? बोलिए। बढ़िया सवाल है देखो। और ये जो प्राप्त होती है भैया ये तने से, इससे प्राप्त होती है तने से। आगे बढ़ते हैं, Indian Institute of Chemical Biology कहाँ है? Calcutta, Lucknow, Hyderabad, Cuttack. Indian Institute of Chemical Biology जो है वो आपकी कहाँ स्थित है? देखो भैया Indian Institute of Chemical Biology अगर पूछा जाएगा तो ये आपकी कलकत्ता में स्थित है। कहाँ पर स्थित है प्यारे विद्यार्थियों? कलकत्ता में। Central Drug Research Institute Lucknow में, National Botanical Research Institute Lucknow में, अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्टेडियम लखनऊ में, एशिया का पहला डीएनए बैंक लखनऊ में, नवाब आसफुद्दौला के द्वारा बनाया गया बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर? लखनऊ में। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे हाईटेक सिटी कहा जाता है, डीएनए फिंगर प्रिंटिंग है यहाँ पर, ठीक है भाई, याद रहेगा। कटक महानदी के किनारे सुभाष चंद्र बोस का जन्म जन्म यहाँ पर हुआ था। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान भी कटक में स्थित है। तो कितने सारे सवाल निकलते चले जाते हैं एक विकल्प से। ड्यूस शब्द किससे संबंधित है? आंसर करोगे भाई ड्यूस।
बोलिए सारे लोग भाई। बहुत बढ़िया। देखो रानी ने क्या, चीन, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन पांच हैं। चीन, फ्रांस दो, अमेरिका तीन, रूस चार, ब्रिटेन पांच। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बोलो भाई। देखो बहुत बढ़िया सवाल है ये, ड्यूज बैडमिंटन से रिलेटेड है। थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित, उबेर कप बैडमिंटन से संबंधित, अमृत दीवान कप बैडमिंटन से संबंधित। कबड्डी में खिलाड़ी सात, वॉलीबॉल में खिलाड़ी छः, क्रिकेट में खिलाड़ी ग्यारह। ठीक है भैया, क्लियर है। चलिए, बैडमिंटन का एक और नाम है पुनाई, ऐसी मान्यता है इसकी उत्पत्ति पूना से हुई है। आगे बढ़ते हैं। किस वर्ष में पहली बार अर्थशास्त्र का अंग्रेजी संस्करण छापा गया था? अर्थशास्त्र का अंग्रेजी संस्करण भैया कब पहली बार छापा गया था? बोलिएगा। अर्थशास्त्र का जो पहली बार अंग्रेजी संस्करण छापा गया था भैया कब छापा गया था, एक बार आंसर करोगे। देखो यार, अर्थशास्त्र का जो अंग्रेजी संस्करण छापा गया था, अर्थशास्त्र का जो अंग्रेजी संस्करण छापा गया था वो बच्चे 1915 में। हिंदू महासभा की स्थापना भी 1915 में हुई। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया बना 1965 में, मार्ले मिंटो सुधार 1909 में, याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बॉम्बे रेडियो क्लब से भारत में रेडियो प्रसारण कब शुरू किया गया? 1920, 1923, 1928 या 1925? क्या आंसर होगा? इसके बाद में आप लोगों का एक क्लास रहेगा एक बजे से, वो वाईफाई स्टडी चैनल पर रहेगा, मेन चैनल पर, वाईफाई स्टडी चैनल पर रहेगा। ठीक है भैया, एक बजे।
इसका आंसर हो जाएगा भैया आपका 1923। ठीक है बच्चे, ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, तो यहीं तक रखते हैं हम लोग क्लास को। इसके बाद आप लोग एक बजे जुड़ोगे वाईफाई स्टडी मेन चैनल पर। जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम लोगों ने लगभग पैंसठ सत्तर सवाल यहाँ पर कंप्लीट किए हैं। ठीक है भैया, याद रहेगा हाँ या ना? एक बार सारे लोग बता दोगे यार, जितने लोग जुड़े हुए हैं सभी लोग बताओगे भैया, ठीक है। तो दूसरी चीज़, बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ मैं डिस्कस कर दूं, जिन लोगों ने अभी तक इसमें इनरोलमेंट नहीं किया, कल देखो है यार आप लोगों का बारह बजे एक टेस्ट, ठीक, सारे लोग इसमें इनरोलमेंट करो, फ्री में इनरोलमेंट हो रहा है। अभी क्लास के बाद तुरंत सभी लोग इनरोलमेंट कर लेना और टेस्ट देना कल बारह बजे, प्राइज भी जीतिए आप लोग, ठीक है। ये आप लोग रिपोर्ट एंड विन आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। तो सेशन अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। पीडीएफ बच्चे हमारे GS oblique GK by Alok sir Telegram group है, उस पर आप लोग जुड़ जाइए, वहाँ पर पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक है। ओके, जय हिंद दोस्तों, शुक्रिया, थैंक यू।